हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम लोग selina concise class 8 का मैथ्स का बुक है, चैप्टर 14 है LINEAR EQUATIONS IN ONE VARIABLE का एक्सरसाइज 8A का क्वेश्चन नंबर 21 से सॉल्व करेंगे आज हम लोग। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। क्वेश्चन हमारे पास है one by x minus one plus two by x minus two equal to three by x minus three. ऐसा करते हैं, पहले इन दोनों टर्म को एलसीएम लेते हैं दोनों ही, तो हमारे पास हो जाएगा यहाँ पे x minus one और x minus two LCM हो जाएगा। जब इसे हम काटेंगे तो हमारे पास ए टर्म बचेगा, तो यहाँ पर हमारे पास 1 कॉमन हो जाएगा और x minus two हो जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ से जब इसको करेंगे तो x minus two cut जाएगा, तो ये टर्म हमारा बचेगा, प्लस टू कॉमन होगा और हमारे पास बचेगा x minus one equal to three by x minus three. Solve करते हैं अब इसे, 1 को x से मल्टीप्लाई करेंगे तो x minus two ही हो जाएगा, ठीक है। इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एक्स हो जाएगा, प्लस में होगा, और यहाँ प्लस में है माइनस माइनस होगा तो माइनस टू हो जाएगा। ऐसे ही सिमिलरली हम लोग पहले इसको इससे मल्टीप्लाई, फिर इसको इससे, फिर इसे इससे, इससे, ठीक है, वन बाई वन, पहले इनको इन दोनों के साथ, फिर इसे इन दोनों के साथ। एक्स स्क्वायर हो जाएगा हमारा, एक्स के साथ एक्स से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस का टर्म है तो माइनस लिखेंगे, टू एक्स हो जाएगा, x into two, two x हो गया, ठीक है। आगे करेंगे, माइनस का टर्म है तो माइनस को वन, वन को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस एक्स हो जाएगा, और साथ में माइनस वन और minus two equal to plus two हो जाएगा, equal to three by x minus three हो जाएगा। चलिए आगे सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 है, सॉरी, चलिए शुरू करते हैं, आगे बनाते हैं अब हम लोग इसे सिंप्लीफाई करते हैं। पहले ए एक्स प्लस में है और ए प्लस में है दोनों, तो एक्स प्लस टू एक्स हो गया हमारे पास, ठीक है, ए टर्म और ए टर्म। अभी चलते हैं आगे, माइनस टू और माइनस टू इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस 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 और माइनस माइनस प्लस कर दिए तो माइनस फोर हो गया हमारे पास। बाई यहाँ पे करते हैं एक्स स्क्वायर ए माइनस में है और ए भी माइनस में है तो माइनस थ्री एक्स हो जाएगा, minus two x minus x equal to minus three x plus two होगा हमारे पास, equal to three by x minus three. अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो चलिए बाई क्रॉस मल्टीप्लाइंग, तो यहाँ की ऐसे करना है, ठीक है। तो पहले ए वाले टर्म को इसके साथ करते हैं, x माइनस थ्री कॉमन लेते हैं, x plus two x minus four के लिए, ठीक है। ये टर्म जो हमारा है यहाँ देख रहे हैं, इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, हमने यहाँ पर कर लिया, इक्वल टू करेंगे, थ्री कॉमन हो जाएगा हमारे पास इस बार, x square minus three x plus two, कुछ ऐसा हमारे पास आएगा। अब इसे आगे सॉल्व करते हैं। जब इसे इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा हमारे पास, इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, फिर प्लस टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा हमारे पास, और इसको इससे फिर करेंगे तो माइनस फोर एक्स हो जाएगा, फिर से यह माइनस का टर्म है तो माइनस थ्री एक्स हो जाएगा हमारे पास, प्लस थ्री टू जा सिक्स एक्स, माइनस हो जाएगा माइनस और प्लस माइनस सिक्स एक्स हो गया हमारे पास, और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा यहाँ पे, और फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व हो गया, ठीक है। फिर से देखते हैं, पहले एक्स वाले जो टर्म हमारे पास इसके इसको इन तीनों के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो गया, टू एक्स स्क्वायर हो गया और साथ में माइनस फोर एक्स हो गया, ठीक है। ए प्लस में था, ए प्लस में था इसीलिए प्लस आया, ए माइनस में आया, यहाँ से करते हैं, माइनस थ्री था, माइनस थ्री एक्स हो गया हमारे पास, ए प्लस में था, ए माइनस थ्री टू जा सिक्स एक्स हो गया और साथ में माइनस और माइनस प्लस ट्वेल्व। अब इन्हें मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री एक्स स्क्वायर हो गया हमारे पास, माइनस नाइन एक्स हो गया और प्लस थ्री टू जा सिक्स। सिंप्लीफाई करते हैं सबसे पहले, उसके बाद आगे इसे हम सॉल्व करेंगे। X square plus two x square equal to three x square हो सकता है हमारे पास, माइनस हो गया फोर एक्स और माइनस थ्री एक्स, पहले सारा टर्म माइनस में है देख लेते हैं, फोर और सिक्स हो जाएगा टेन, माइनस थर्टीन हो जाएगा, ठीक है। तो माइनस थर्टीन एक्स भी रख सकते हैं, ठीक है यहाँ पे, और हमारा प्लस ट्वेल्व बचेगा, equal to three x square minus nine x plus six. अब इसे अरेंज करते हैं, ठीक है। तो ये माइन थ्री एक्स स्क्वायर है जो है, और यहाँ ये प्लस में है, यहाँ जाके माइनस थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। इन दोनों को हमने यूज कर लिया।
अब देखिए हमारे पास माइनस थर्टीन एक्स बचा, ठीक है, ये वाला, और यहाँ माइनस में था तो यहाँ प्लस हो गया, प्लस नाइन एक्स बचा यहाँ पे, इक्वल टू यहाँ सिक्स प्लस में था और यहाँ माइनस में हो जाएगा आके, ठीक है, माइनस ट्वेल्व प्लस में था तो इधर आके माइनस हो जाएगा। ए वाला टर्म और ए वाला टर्म सब्ट्रैक्ट हो सकता है, प्लस माइनस है, ठीक है। अब यहाँ देखते हैं माइनस थर्टीन और प्लस नाइन है तो हमारे पास माइनस फोर एक्स बचेगा, इक्वल टू प्लस सिक्स में हमारे पास है माइनस ट्वेल्व में तो माइनस सिक्स बचेगा, x equal to minus six by minus four, minus minus plus हो गया हमारे पास, ठीक है। अभी x इक्वल टू हमारे पास आएगा सिक्स बाई फोर, आप इसे सिंप्लीफाई एक बार कर लेंगे, यहीं पे कर लेते हैं, टू का टेबल में टू टाइम में थ्री टाइम में, यहाँ पे हम लोग कर सकते हैं थ्री बाई टू, ये हमारे पास फ्रैक्शन में आंसर आ गया। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू को सॉल्व करते हैं। अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी टू है ये कुछ ऐसा है, x minus one by seven x minus fourteen है equal to x minus three by seven x minus twenty six है। इसे सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, बाय क्रॉस मल्टीप्लाइंग, तो हमारे पास हो जाएगा x माइनस वन और हमारे पास हो जाएगा seven x minus twenty six equal to x minus three seven x minus fourteen. तो वन बाई वन सॉल्व करते हैं, सेवन और एक्स, सेवन एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, ये माइनस में ये प्लस में था तो माइनस ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, माइनस वन को यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस सेवन एक्स हो जाएगा और प्लस हो जाएगा twenty six equal to seven x square हो जाएगा हमारे पास यहाँ भी। फिर देखते हैं आगे, माइनस फोर्टीन एक्स हो गया, अब माइनस थ्री यानी कि माइनस सेवन थ्री जो ट्वेंटी वन एक्स हो जाएगा और minus three minus fourteen plus हो गया। अब फोर्टीन थ्री जा कितना होता है तो मल्टीप्लाई कर लीजिए, थ्री फोर जो ट्वेल्व, कैरी किया वन, थ्री वन जो थ्री और one four, forty two, forty two हो गया। तो हमने पहले x को इन दोनों के साथ मल्टीप्लाई किया, फिर माइनस वन को इन दोनों के साथ। अब आगे सॉल्व करते हैं। आ, पहले हम सबसे पहले इसे यहीं पर अरेंज करने की कोशिश करते हैं जो जो हमारे पास टर्म्स हैं। सेवन एक्स स्क्वायर, ए टर्म और ए टर्म माइनस में है तो दोनों को माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे, तो यहाँ हो जाएंगे थर्टीन, कैरी किया one three, thirty three x हो गया हमारे पास।
यहाँ पर प्लस ट्वेंटी सिक्स आ गया इक्वल टू, यहाँ भी ऐसे हैं, यहाँ ए वाला और ए वाला टर्म है, सेवन एक्स स्क्वायर, ये माइनस थर्टी फाइव हो गया आई थिंक, फाइव हो गया, और यहाँ पर होता है three, minus thirty five x हो गया और प्लस फोर्टी टू, ठीक है, एक्स है। चलिए आगे करते हैं, अरेंज करते हैं टर्म्स को। सेवन एक्स हमारे पास यहाँ बच गया है स्क्वायर, और ये वाला टर्म भी यहीं ले आते हैं, उधर जाके प्लस था तो इधर जाके माइनस सेवन एक्स स्क्वायर हो गया। माइनस थर्टी थ्री एक्स था हमारे पास पहले से, और यहाँ प्लस थर्टी फाइव एक्स बचा, इक्वल टू यहाँ फोर्टी टू पहले से है और यहाँ से प्लस में था तो माइनस में ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा, ये दोनों कट जाएंगे। यहाँ पे हमारे पास माइनस थर्टी थ्री था प्लस थर्टी फाइव था तो टू एक्स बचेगा इक्वल टू यहाँ पर सिक्स आ गया, यहाँ पर वन, सिक्सटीन आ गया, ठीक है। तो x equal to sixteen by two काटेंगे वन टाइम में, टू टाइम में, सॉरी एट टाइम में, तो x equal to eight answer हमारा आ गया। अब क्वेश्चन नंबर हम लोग यहाँ पे ट्वेंटी थ्री को सॉल्व करते हैं। ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन नंबर हमारे पास जो है one by x minus one है माइनस वन बाई एक्स है equal to one by x plus three है minus one by x plus four है। अब यहाँ पे हम लोग इन दोनों का एलसीएम लेंगे तो हमारे पास आएगा x माइनस वन और x आ जाएगा, ठीक है। अभी इन दोनों का जब एलसीएम ले लेते हैं तो हम लोग एटम जो इसके लिए कट जाएगा तो यहाँ पर सिर्फ x बचेगा हमारे पास, तो उसे करते हैं, x हम लोग लिख लेते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पर हमारे पास माइनस है तो माइनस, और जब इन को डिवाइड करेंगे तो माइनस हमारे कॉमन हो जाएगा, x माइनस वन फिर यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। हमने इन दोनों का एलसीएम पहले ले लिया यहाँ पे, और जब इस टर्म को इस टर्म कट गया तो x सिर्फ बच गया हमारे पास, ये माइनस का साइन आ गया, और जब इसे किया तो ए टर्म कटा तो ए टर्म हमारे पास यहाँ पर आ गया, वन से इन टू था इसलिए सेम आ गया। हाँ, अब इन दोनों का एलसीएम लेंगे हम लोग यहाँ पे, दूसरे साइड में भी सॉल्व करते चलेंगे तो हमारे पास एलसीएम कुछ ऐसा बन के आएगा। और जब इसे काटेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा x प्लस फोर, अब माइनस का साइन आएगा क्योंकि माइनस का साइन है, और यहाँ पर x प्लस थ्री आ जाएगा। एलसीएम था हमारा, दोनों साइड हमने एलसीएम ले लिया साथ में। अब आगे सॉल्व करते हैं इसे।
इसे इंटू करेंगे तो x को, सॉरी माइनस को किया हमने, माइनस कॉमन में है तो माइनस एक्स हो जाएगा प्लस वन हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे हम लोग सेम है x माइनस वन अभी जो हमारे पास था और एक्स रहने देते हैं। ऊपर सॉल्व करते हैं अभी हम लोग, आ, पहले एक्स स्क्वायर हो जाएगा हमारे पास, ठीक है, common sorry x plus four ही रहेगा, वो कॉमन तो वहाँ पर माइनस में है, x plus four minus x plus minus three हो गया, ठीक है। हम लोग के पास इतना, देखिए एक्स प्लस फोर हमारे पास जो आ गया खुल गया, इसके लिए कॉमन था माइनस था, ठीक है, तो यहाँ पर प्लस में था प्लस एक्स तो माइनस एक्स हो गया, और ये प्लस थ्री था तो माइनस थ्री हो गया। बाकी ये वाले जो टर्म हमारे नीचे हैं वो डिनोमिनेटर का टर्म हम लोग सेम रहने देते हैं, अभी सिंप्लीफाई करते हैं इसे, ये दोनों कट जाएंगे तो one by x minus one हो जाएगा और एक्स हो जाएगा इक्वल टू, यहाँ माइनस में है प्लस में है, यहाँ पर प्लस थ्री और माइनस यानी कि वन बचेगा हमारे पास प्लस में, और एक्स प्लस थ्री फिर बचेगा एक्स प्लस फोर। तो हमारे पास अभी ए बचा है एक्स प्लस थ्री और एक्स प्लस फोर। अब हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, चलिए आगे लिखते हैं बाई क्रॉस मल्टीप्लाई, यहाँ लिख लेते हैं हम लोग बाई क्रॉस, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं हम लोग। तो हमारे पास सबसे पहले जो कॉमन था हमारे पास वन था ऊपर में, जहाँ हम लोग यहाँ न्यूमरेटर में वन रखे थे, ठीक है, दोनों में वन था तो नीचे वाले को उसे फिर करना है। इस कंडीशन में x प्लस थ्री हमारे पास हो जाएगा और साथ में x plus four equal to x common था x माइनस वन हो गया, एक्स स्क्वायर हो जाएगा जब x को x से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर प्लस हो जाएगा फोर एक्स हो जाएगा हमारे पास, ठीक है। x वाले टर्म को इन दोनों के साथ मल्टीप्लाई हमने किया, एक्स स्क्वायर और फोर एक्स हो गया, प्लस थ्री एक्स और plus twelve equal to x को इसके साथ फिर इसके साथ, ठीक है, एक्स स्क्वायर और माइनस फिर हमारे पास एक्स बचेगा। अभी इसे अरेंज करते हैं, देखिए एक्स स्क्वायर है, इधर आके एक्स हो जाएगा minus x square plus four और थ्री सेवन एक्स, ठीक है, सेवन एक्स हो गया और माइनस एक्स हो गया इक्वल टू ट्वेल्व हो जाएगा हमारे पास माइनस में उधर जाके, ध्यान रखना है इधर प्लस में था तो उधर जाके माइनस हो गया। सारे को हमने आ, किसी तरह अरेंज कर लिया है, इन दोनों को काट लेंगे तो सेवन एक्स माइनस एक्स हो जाएगा तो सिक्स एक्स बचेगा equal to minus twelve, x equal to minus twelve by six हो जाएगा वन टाइम में, टू टाइम में, एक्स इक्वल टू माइनस हमारे पास जो आंसर आएगा, सॉरी यहाँ देखना होगा एक बार कहीं मिस्टेक हुआ क्या, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ठीक है, हाँ सॉरी यहाँ माइनस में था प्लस में होगा इधर आके, ठीक है। ये टर्म जो हमारे पास था यहाँ माइनस एक्स था, इधर आके प्लस एक्स बनेगा, तो हमारे पास यहाँ पर था आ, प्लस एक्स हो जाएगा ना, एट एक्स हो जाएगा, ठीक है, eight x, x equal to eight, तो यहाँ ट्वेल्व था, माइनस ट्वेल्व बाई एट था हमारे पास। इसे अरेंज करते हैं, यहाँ लिख लेते हैं माइनस ट्वेल्व बाई एट था, टू का टेबल से कटेगा फोर टाइम में, सिक्स टाइम में, टू का टेबल में टू और थ्री, यहाँ पर लिख सकते हैं माइनस थ्री बाई टू आएगा आंसर। चलिए एक बार देखते हैं, जब हमने इसे एलसीएम किया था, क्रॉस मल्टीप्लाई किया था हमने जब, तो x प्लस थ्री और x प्लस फोर को हमने बारी बारी से मल्टीप्लाई किया तो कुछ ऐसा टर्म बन के आया था, और x को कॉमन लिया तो कुछ ऐसा, फिर उसके बाद हमने यहाँ x माइनस में था, इधर इधर जाके प्लस हो गया, या ऑलरेडी सेवन एक्स था हमारे पास और x आ गया तो एट एक्स हो गया, और इधर प्लस में ट्वेल्व था, इधर जाके माइनस में हो गया, x equal to minus twelve by eight, और सिंप्लीफाई करके माइनस थ्री बाई टू हो गया, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर आप ट्वेंटी फोर सॉल्व करते हैं हम लोग। क्रॉस, हाँ, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर जो हमारे पास है, क्वेश्चन है two x by three minus x minus one by six plus seven x minus one by four equal to two one by six. एक एक करके सॉल्व करते जा रहे हैं हम लोग। पहले यहाँ पे two x by three minus x minus one by six plus seven x minus four, तो लिख लेते हैं सब लोग हम लोग, three minus x minus one by six plus seven x minus one by four equal to six two जो ट्वेल्व वन थर्टीन, थर्टीन बाई सिक्स हो गया यहाँ पे। अब एलसीएम हम लोग लेते हैं इन सभी का, ठीक है, थ्री सिक्स फोर एंड सिक्स का देखते हैं। थ्री का टेबल से वन टाइम में, टू टाइम में, फोर थ्री, सॉरी टू, टू का टेबल में one one two one, three two जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व हमारा होल का एलसीएम आ रहा है पूरे का। हाँ, अब इसे हम पहले सॉल्व करते हैं। हमारे पास हो जाएगा इसके बाद जब फोर टाइम में आएगा, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व या ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेल्व हो गया हमारे पास, फोर टाइम में सॉरी, और टू एक्स यहाँ पर आ गया, ठीक है। ये माइनस ही है, ये सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, टू कॉमन है और एक्स माइनस वन है। थ्री टाइम में प्लस का साइन, सेवन एक्स माइनस वन हो गया। अभी यहाँ पर भी हमारे पास एक इक्वल टू है टू, यानी कि टू कॉमन है, थर्टीन आ गया। हमने पहले यहाँ एलसीएम लेके इसे सिंप्लीफाई किया है, ये हमारा नहीं है टर्म, ये एलसीएम था। चलिए सॉल्व करते हैं इसे। फोर टू ज़ा एट एक्स ये माइनस का साइन है तो माइनस टू एक्स हो जाएगा और फिर साथ में हमारे पास आएगा minus two x plus minus two plus one, one जा वन, तो प्लस टू हो गया, ठीक है। सेवन थ्री जा प्लस ट्वेंटी वन एक्स हो गया और यहाँ प्लस यहाँ माइनस तो माइनस थ्री हो गया, इक्वल टू थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स बाई, ठीक है। अब इसे आप सिंप्लीफाई करेंगे। चलिए अब इसे सॉल्व करते हैं। एट एक्स में माइनस टू एक्स हो जाएगा तो सिक्स एक्स बच गया हमारे पास, यहाँ प्लस ट्वेंटी वन एक्स, ये प्लस टू और माइनस माइनस वन हो गया हमारे पास, इक्वल टू ट्वेंटी सिक्स यहाँ पर आ गया, ठीक है। अब आगे इसे सॉल्व करते हैं। अब जब ये हमारे पास है तो twenty seven x minus one equal to twenty six, twenty seven x equal to twenty six plus one, ठीक है। और यहाँ पे सॉल्व करते हैं आगे हम लोग, x equal to twenty seven by twenty seven, x equal to one, तो कुछ हमारा ऐसा आंसर बना। आगे सॉल्व करते हैं इसी में क्वेश्चन और हमारे पास था कुछ, हमारे पास x का जो वैल्यू आ गया वन आ गया है और क्वेश्चन में बोला गया था कि फाइंड द वैल्यू, ठीक है, find the value of, find the value of a. अगर टर्म हमारे पास a by one plus five x है इक्वल टू एट, तो हम लोग ना ऐसा करते हैं वन बाई ए को प्लस एक्स का वैल्यू पुट कर दे रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। अब इसे one by a plus five one जा फाइव हो गया इक्वल टू एट। अब ऐसा करते हैं one by a equal to eight minus five कर लिए हैं तो one by a equal to three आ गया हमारे पास। क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री ए हो गया हमारे पास इधर आके, ठीक है, और इक्वल टू वन वन जा one, a equal to one by three, ये आंसर हमारे पास ए का वैल्यू निकल गया। अभी हम लोग सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव को। जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव हमारे पास है, यहाँ बोला गया है फोर है minus three x by five plus seven minus x by three plus four one by three equal to zero. और आगे बोला गया है hence find the value of p, और एक इक्वेशन दिया हुआ है। तो पहले हम लोग यहाँ पर x का वैल्यू निकालेंगे फिर उसे सॉल्व करेंगे। Four minus three x by five plus seven minus x by three plus three four twelve one thirteen by three equal to zero.
अब इसे करने के बाद हम लोग यहाँ पे एलसीएम लेंगे, ठीक है। LCM of five three and three का, और फाइव थ्री फिफ्टीन ही होगा हमारा एलसीएम होगा, फिफ्टीन हो गया, तो थ्री टाइम में कटेगा, three four minus three x हो गया हमारे पास, प्लस फाइव कॉमन हो गया इसके लिए, सेवन माइनस एक्स हो गया, और इसके लिए फाइव कॉमन हो गया, थर्टीन हो गया, ठीक है, इक्वल टू जीरो। थ्री फोर जा ट्वेल्व माइनस नाइन एक्स हो गया, plus thirty five minus five x plus sixty five equal to zero, ठीक है। अब आगे इसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पे हमारे पास माइनस नाइन एक्स है और माइनस फाइव एक्स हो गया, तो माइनस फोर्टीन एक्स हो जाता है यहाँ पे, ठीक है। अभी यहाँ प्लस हमारे पास हो सकता है क्या, प्लस में ये है, प्लस में ये है और ये भी है, फाइव फाइव टेन और टू ट्वेल्व, कैरी किया वन, ट्वेल्व और वन थर्टीन, और sorry six three nine nine one ten, तो हमारे पास आ जाएगा eleven, one hundred twelve equal to zero. X equal to, अगर इसे पहले यहाँ फोर्टीन एक्स हो गया, minus fourteen x equal to minus one one two बाहर किए तो, ठीक है, x equal to minus one one two by minus fourteen, one time में कटेगा, प्लस हो गया माइनस माइनस, टू का टेबल में देखते हैं फाइव और सिक्स फिफ्टी सिक्स, यहाँ पे आ गया सेवन, सेवन एट जो फिफ्टी सिक्स होता है। एक्स का जो वैल्यू निकला हमारे पास एट निकला है। अब हम लोग पी का वैल्यू फाइंड करते हैं। हमारे पास जो आगे दिया गया है two p minus two x plus one equal to zero, ये इक्वेशन दिया हुआ आगे हमारे पास, और बोला है यहाँ पे कि p का वैल्यू फाइंड करना है, तो हम लोग x में एट का वैल्यू पुट कर देते हैं, ठीक है। Two p minus two eight plus one equal to zero, two p minus sixteen plus one equal to zero, two p हम करेंगे यहाँ पे और माइनस यहाँ पर आ, कर सकते हैं, एक सिंप्लीफाई करेंगे जब इसे हम आगे, तो sorry two p two p two p three p था क्या, सॉरी यहाँ थ्री पी था, three p, three p minus subtract हो जाएगा, माइनस ये है तो माइनस या माइनस फिफ्टीन हो जाएगा हमारे पास इक्वल टू जीरो, और p equal to fifteen by three हो सकता है। p का वैल्यू जो हमारे पास आएगा फाइव आएगा, ये हमारे पास आंसर आया। चलिए ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन में अब हम लोग चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है zero point twenty five plus one point ninety five by x equal to zero point nine. अब जब हमारे पास ये टर्म दिए हुए हैं तो इसे हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं। यहाँ पे हम लोग इसको लेते हैं, एलसीएम लेंगे, ठीक है, तो एलसीएम बाई क्रॉस मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं इन दोनों को। तो यहाँ पे zero point twenty five x हमारे पास हो जाएगा और प्लस में बचेगा one point ninety five equal to zero point nine. LCM हमने लिया था, अगर मान लीजिए एक्स हो गया ज़ीरो पॉइंट नाइन हो गया, अभी zero point twenty five x हो गया plus one point ninety five equal to इसके साथ ये मल्टीप्लाई हो जाएगा। हम्म, तो ये हो गया ज़ीरो पॉइंट नाइन एक्स हो गया हमारे पास। अभी एक्स वाला टर्म एक साथ और वन पॉइंट नाइन्टी फाइव को बाहर करते हैं तो हमारे पास है zero point twenty five x minus हो जाएगा जब ज़ीरो पॉइंट नाइन एक्स आएगा equal to one point ninety five minus में जाएगा बाहर। इसे सब्ट्रैक्ट करते हैं, यहाँ पे हमारे पास सेवेंटी फाइव यानी कि पॉइंट सिक्सटी फाइव बचेगा, zero point sixty five x बचा माइनस में equal to minus one point ninety five x equal to minus one point ninety five by minus zero point sixty five, minus minus plus हो जाएगा हमारे पास। और जब ये कट करेंगे सिक्सटी फाइव वन टाइम में कटेगा, ये थ्री टाइम में, एक्स इक्वल टू थ्री हमारे पास आंसर आया ट्वेंटी सिक्स नंबर का। बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन था अभी तक का। अभी लास्ट क्वेश्चन हमारे पास ट्वेंटी सेवन है, चलिए उसे सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन हमारे पास है five x minus four x plus five x minus four by seven equal to four x minus fourteen by three. पहले अंदर वाले टर्म को मल्टी ब्रैकेट के अंदर को सॉल्व करते हैं, एलसीएम लेते हैं दोनों का, five x minus twenty eight x हो जाएगा, ठीक है, प्लस में रहेगा five x minus four equal to four x minus हमारे पास फोर्टीन बाई थ्री था, five x minus thirty three x minus four by seven equal to four x minus fourteen by three. Open करते हैं, इसके लिए इससे मल्टीप्लाई करेंगे, थर्टी फाइव एक्स माइनस कॉमन में है तो थर्टी थ्री माइनस में हो जाएगा और प्लस में यहाँ पर हो जाएगा four by seven equal to four x minus fourteen by three. Subtract होगा two x plus four by seven equal to four x minus fourteen by three. Cross multiply करेंगे हम लोग आगे, Six x plus four three ज़ा twelve equal to seven four ज़ा twenty eight x minus ninety eight हो जाएगा। ये इधर आ जाएगा six x minus twenty eight x equal to minus ninety eight minus twelve या माइनस ट्वेंटी टू एक्स हो जाएगा equal to minus one hundred twelve, दोनों को ऐड करके हमारे पास आ जाएगा x equal to minus minus one one two by minus की जगह यहाँ ए माइनस में था तो इसे हम यहाँ पे यहीं पे प्लस कर लेते हैं, ठीक है। तो ये प्लस में आ जाएगा, यहाँ कुछ है नहीं उसके लिए, ट्वेंटी टू वन टाइम में कटेगा, फाइव टाइम में आता है वन हंड्रेड, सॉरी वन हंड्रेड टेन था, eight to ten, one hundred ten था, ठीक है। फाइव टाइम में एक्स इक्वल टू फाइव हमारे पास आंसर आएगा। तो एक्स का वैल्यू जो हमारे पास है फाइव आया, हमने इसे पहले ब्रैकेट के अंदर सॉल्व किया, फिर हमने उसे बाहर सॉल्व करते करते इसलिए आंसर फाइंड किया। तो ये क्वेश्चन लास्ट था हमारा एक्सरसाइज 14A का। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ, तब तक के लिए बाय बाय बच्चों।